One two three. जय हिंद दोस्तों, मैं नाम राजेश रावत और आप सभी का फिर से Bhagat Singh Fitness चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ हाइट इंक्रीज कैसे करें। जैसा कि आप जानते हैं अभी लॉकडाउन लगा हुआ है जिसके कारण सभी घर पर ही है, लेकिन किसी को अगर अपनी हाइट इंक्रीज करनी तो वो कैसे कर सकता है। दोस्तों लॉकडाउन में आप फ़ायदा उठा सकते हैं अपनी हाइट इंक्रीज कर कर। मैं आपको पांच योगा बताऊंगा जिसको आप कर कर अपनी दो से तीन इंच आसानी से बढ़ा सकते हैं। अक्सर होता है क्या दोस्तों, एक्सरसाइज हम कर लेते हैं, हाइट के लिए भी बहुत सारी एक्सरसाइजें होती है, लेकिन कभी ना कभी अपनी हाइट बढ़ती नहीं है। अब वो क्यों नहीं बढ़ती? क्योंकि अपना जो डाइट रहती है वो हम सही नहीं लेते हैं, क्योंकि डाइट लेना भी बहुत ही ज़रूरी होता है हाइट इंक्रीज करने के लिए। तो दोस्तों हाइट इंक्रीज का Diet plan मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और जो मैं पांच योगा आपको बता रहा हूँ, अगर आप रोज़ इनको एक एक मिनट से स्टार्ट करते हैं सुबह के समय, आप इन योगा को घर पर कर सकते हैं, रूम में या छत पर भी जाकर आसानी से कर सकते हैं। ये योगा आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। आप पांच योगा लगातार करिए एक महीने तक, ज़रूर आपके हाइट इंक्रीज होंगी। और साथ ही दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ, इसके साथ डाइट लेना बहुत ही ज़रूरी है। आप समझ रहे हैं कि हमने योगा कर लिया और घर जाके कुछ भी बना के पानी पतासे या पिज़्ज़ा बर्गर कुछ भी खा लिया तो कुछ भी नहीं होगा दोस्तों, आपकी हाइट कभी भी नहीं बढ़ेंगी। क्योंकि हाइट इंक्रीज करने के लिए आपको अच्छा प्रोटीन लेना ज़रूरी है और अच्छे फल फ्रूट खाना भी ज़रूरी है। तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिसको आप डाइट को फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों इसका कोई सप्लीमेंट नहीं आता है। बहुत सारों के मैसेज आ रहे थे पहले भी इंस्टाग्राम पर भी कि सर हाइट इंक्रीज करने का कोई सप्लीमेंट आता है या कोई टेबलेट आती है। तो दोस्तों ये बिल्कुल भी चारे ना लगे किसी के भी कि कोई बोल दे कि इससे आपके हाइट बढ़ जाएंगी, ये सप्लीमेंट लीजिए या ये प्रोडक्ट लीजिए, ये प्रोटीन लीजिए। देखिए हाइट इंक्रीज का कोई सप्लीमेंट नहीं आता है। अगर बॉडी बनानी हो, किसी भी चीज़ का स्टेमिना इंक्रीज करना हो, सभी तरह का सप्लीमेंट आ सकता है, लेकिन अभी तक हाइट इंक्रीज का कोई सप्लीमेंट नहीं आता है। लेकिन कहीं ना कहीं बाहर अमेरिका में ऐसे भी इंजेक्शन होते हैं जिससे हाइट इंक्रीज होती है और कहीं ना कहीं उनके ऑपरेशन भी होते हैं, लेकिन वो बहुत दूर की बात है दोस्तों, उसमें खर्चा बहुत होता है। लेकिन मैं आपको एक सिंपल सादी बात बता रहा हूँ, मैं आपको पांच योगा बताऊंगा जिसको आप घर पर ही कर सकते हैं, छत पर। तो हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकन बटन पर क्लिक करें।
दोस्तों पहली एक्सरसाइज है, एक तरह का योगा है भुजंगासन।
भुजंगासन में आपको क्या करना है, पहले तो आपको सोना है, जिस तरह पोजीशन देखिए, पहले स्ट्रेचिंग कर ले एक्सरसाइज के ताकि दिक्कत ना आए। इस तरह आपको बॉडी को खिंचाव देना और धीरे धीरे इस तरह आपके पीछे देखिए, पूरी बॉडी को देखिए वीडियो की तरह। ये देखिए पाँव को देखिए, पाँव की एड़िया सीधी होनी ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों होगा क्या कि आपकी एड़िया सीधी रहेंगी ना तो खिंचाव आएगा आपके पाँव के वहाँ से। इस तरह फिर आराम करना है और उसी तरह पाँच बार आपको ये एक्सरसाइज शुरुआत में योगा करना है। इस तरह उठेंगे, फिर हम इस तरह पूरे बॉडी को खिंचाव देंगे। देखिए आप वीडियो में देख के आसानी से इस एक्सरसाइज को या योगा को आप कर सकते हैं। इसका नाम है भुजंगासन और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है आपकी हाइट बढ़ाने के लिए, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये योगा। इसको आप रोज़ सुबह करें, सुबह के समय अगर आप योगा करते हैं ये जो मैं बता रहा हूँ तो काफ़ी फ़ायदा होगा आपके हाइट इंक्रीज़ होने में। इस तरह आपको बॉडी को खिंचाव देना, इससे आपकी कमर की जो रीढ़ की हड्डी है ना इस पर खिंचाव आएगा और पाँव के पीछे सीधा होगा, जिससे आपके हाइट इंक्रीज़ होने में मदद मिलेंगी। तो ये आपका पहला हुआ योगा जिसका नाम था भुजंगासन। इसी तरह आपको इसको लगातार पाँच बार करना है। अब हम बात करेंगे दूसरे की, इसका नाम है पश्चिमोत्तानासन, है ना। इस पश्चिमोत्तानासन में आपको क्या करना है, इस तरह पाँव को सीधे रखने हैं और हाथ को ऊपर ले जाना है, उसी तरह खिंचाव देना। इससे क्या होगा, एक तो आपके पाँव के जो मसल्स है उस पर खिंचाव आएगा, सेकंड आपकी जो कमर है उस पर खिंचाव आएगा। इस तरह पकड़ना है और सिर को घुटनों के टच करने की कोशिश करना है। इस तरह आपको घुटनों के टच करना है, इस तरह ऊपर ले जाना है और धीरे धीरे आपको घुटनों के टच करना है। इसमें आपकी इंक्रीज होंगी और हाइट बढ़ने में मदद मिलेगी। ये आपका दूसरा आसन हुआ था, इसका नाम था पश्चिमोत्तानासन। और अब हम बात अब हम बात करेंगे तीसरे आसन की, इसका नाम है सर्वांगासन। और इसमें आपको क्या करना है, एक तो इस तरीके से सीधा सोना। अगर आप शुरुआती वर्कआउट कर रहे हैं तो सावधानी से करें। अगर आपसे ये एक्सरसाइज ये योगा नहीं होता है तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे स्टार्ट करें और धीरे धीरे सावधानी से करें और किसी की मदद लेके आपको ये करना है। इससे भी हाइट इंक्रीज में मदद मिलेंगी। इससे क्या होगा कि आप जब इसको उठाएंगे, बॉडी को इस तरह उठाना है, दोनों हाथों से सपोर्ट करना है। दोनों हाथों को आप देखिए कमर को पकड़ रखा ताकि आपके पाँव सीधे ऊपर जाए। इस तरह आपकी कमर की रीढ़ की हड्डी सीधी होंगी, जो कि आपके हाइट में मदद साबित होंगी। इस तरह आपको आराम से रेस्ट करना है। पांच बार ये योगा आपको इसी तरह करना है। कमर पर हाथ देके पाँव को खिंचाव की तरह आपको उठाना है। आप देख रहे हैं किस तरह कर रहे हैं, इस तरह। ये आपका हो गया सर्वांगासन, ठीक है। इसी तरह आपको इसको लगातार करना है पांच बार। इससे हाइट में काफ़ी मदद मिलेंगी। अगर शुरुआती में आपका वजन थोड़ा ज़्यादा है तो इसको करने का प्रयास ना करें ताकि आपके पाँव, आपके शरीर में खिंचाव नहीं आए। आपके वजन कंट्रोल में है तो आप इसको आसानी से कर पाएंगे। इसका नाम था सर्वांगासन।
बहुत ही अच्छा योगा है ये। अब हम बात करेंगे हलासन की। ये हलासन भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस तरह आपको सोना है, हाथों को दोनों को आगे की तरफ करना है और शरीर को पीछे की तरफ पाँव को ले जाना। पाँव का आप देखिए घुटने के वहाँ से कितने सीधे हो रहे हैं, पाँव के जो मसल होते हैं उनको देखिए आप। इस तरह आपको खिंचाव देना है, इसी तरह फिर सीधे होना है, फिर इसी तरह आपको ये योगा करना है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है, हाइट इंक्रीज में आपकी काफ़ी मदद करेगा ये योगा। इससे देखिए आपकी कमर की जो रीढ़ की हड्डी है वो इंक्रीज होंगी और सेकंड आपके जो मसल्स है एड़ी है वहाँ से देखिए एड़ी कैसे खिंचाव आएगा, एड़ी के वहाँ से भी खिंचाव आएगा। ये आपके हाइट में बहुत ही मदद करेगा, बहुत ही काफ़ी अच्छा योगा है ये। आप इसको भी कर सकते हैं हाइट इंक्रीज करने के लिए। इसी तरह हलासन कहते हैं इस योगा को और ये आपके हाइट में मदद करेंगे। अगर दोस्तों अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो करने में थोड़ी समस्या आएंगी, लेकिन इसको करने का ट्राई ना करें। अगर आपका वज़न थोड़ा ज़्यादा है तो ट्राई ना करें या किसी की मदद के साथ ट्राई करें ताकि आपकी बॉडी को नुकसान नहीं हो। इस तरह इसको कहते हैं हलासन। बहुत ही अच्छा है योगा है ये, हाइट बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करता है ये योगा। आप आसानी से इसको कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे बटरफ्लाई। अब बटरफ्लाई दोस्तों बहुत लोगों कम सुनते हैं इस बटरफ्लाई को। इसमें क्या होता है कि आपको इस तरह बैठना है, दोनों पंजे को पंजे को टच करना है, उसी प्रकार आपको इस तरह पाँव को हिलाना, ताकि आपके दोनों पाँव हिलेंगे तो आपके जो अंदर की स्ट्रेचिंग हो ऑटोमेटिक खुलेंगी। पाँव को एक तरह का आपको खोलना है, इसको, इसको इस प्रक्रिया को कहते हैं बटरफ्लाई एक्सरसाइज है एक तरह की ये। इस तरह आपको करना है और ये सभी होम वर्कआउट है। अगर आप होम पे भी कर सकते हैं या ग्राउंड या जिम में भी कर सकते हैं, ये आपकी हाइट इंक्रीज करने में काफ़ी मदद करेंगी। इस तरह देखिए आप वीडियो में देख रहे हैं किस तरह आपको दोनों हाथों से आपको पकड़ना है पाँव के पंजों को और इस तरह दोनों पाँव को हिलाना है। ये आपकी काफ़ी मदद करेगा हाइट इंक्रीज़ करने में। बहुत ही अच्छा है ये बटरफ्लाई, इसको आप आसान से करें, एक से दो मिनट तीन मिनट लगातार इसको करते रहे, बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब हम बात करेंगे कमर स्ट्रेचिंग। इस कमर स्ट्रेचिंग में होगा क्या दोस्तों, आपकी रीढ़ की हड्डी पे खिंचाव आएगा एक तरह का और आपके पाँव मसल सब खुलेंगे। इस तरह आगे ले जाना है, फिर धीरे धीरे फिर खिंचाव देना, बॉडी को नीचे टच करने की कोशिश करना दोस्तों। यह इस तरह उठाना है, फिर पीछे की तरफ ले जाना है। देखिए किस तरह ले जा रहे हैं, इस तरह खिंचाव देना पूरा ताकि आपकी रीढ़ की हड्डी एकदम खुल जाए, जिससे आपके हाइट इंक्रीज में मदद मिले। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था, आप देख सकते हैं सभी एक्सरसाइज को आपको रोजाना करना है। अगर आप पंद्रह दिन बीस दिन इसको करते तो काफ़ी सुधार आएगा। एक महीने तक करें और Diet plan मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा।
तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में पांच एक्सरसाइज बताई है, योगा बताए हैं जिससे आपकी हाइट आसानी से इंक्रीज हो सकती है। इसे रोज इस्तेमाल करें, रोज सुबह के समय आप इन एक्सरसाइजों को कर सकते हैं, छत पर हो या रूम में, काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। तो दोस्तों मैंने Diet plan मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उसको ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि एक चीज़ करने से कुछ भी नहीं होगा। जैसे कि दोनों हाथों से ताली बजती, वो काम है कि आपने योगा कर लिया और एक्सरसाइज नहीं करी है या आपने Diet plan सही नहीं लिया है, दोनों में एक चीज़ कर रहे एक नहीं कर रहे। अगर आप सीरियस है कि हाँ मुझे हाइट इंक्रीज़ करनी है, मुझे मेरी हाइट बढ़ानी है, तो 100% आपकी हाइट इंक्रीज़ हो सकती है। पहले भी मैंने कई वीडियो बनाए हैं हाइट इंक्रीज़ पे, वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। अगर आपका कोई भी मैसेज हो या आपको कोई भी मैसेज करना हो तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी दे रहा हूँ, आप वहाँ पर डीएम करके फॉलो करके कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।